रसखान के द्वारा रचित सवैये, इनमें कृष्ण और उनकी लीला भूमि वृंदावन, जहाँ पर उन्होंने अपनी लीला की थी, यानी वृंदावन की प्रत्येक वस्तु के प्रति उनका लगाव प्रकट हुआ है। रसखान जी का उन हर वस्तु के प्रति लगाव यहाँ पर हम देख सकते हैं। प्रथम सवैये में कवि कृष्ण के प्रति अपनी भक्ति का उदाहरण पेश करते हैं। उनका कहना है कि ईश्वर उन्हें चाहे मनुष्य बनाए या पशु पक्षी या फिर पत्थर बना दे, इससे उन्हें कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। वो सिर्फ कृष्ण का साथ चाहते हैं। वह चाहते हैं कि कृष्णा हमेशा उनके साथ रहे। इस तरह रसखान के सवैयों में कृष्ण के प्रति उनका अत्यंत प्रेम और भक्ति भाव दिखाई देता है। दूसरे सवैये में रसखान ने कृष्ण के ब्रज प्रेम का वर्णन किया है। ब्रज एक स्थान है जहाँ पर कृष्ण जी ने अपनी कुछ लीला की थी। वे ब्रज के खातिर संसार के सभी सुखों का त्याग कर सकते हैं, यानी कि संसार में जितने भी सुख हैं वो सब ब्रज भूमि के सामने उन्हें नहीं चाहिए हैं, उन्हें तो केवल ब्रज भूमि की इच्छा है। गोपियों के कृष्ण के प्रति अतुल्य प्रेम को रसखान जी ने तीसरे सवैये में बताया। उन्होंने श्री कृष्ण की हर वस्तु से प्रेम का वर्णन किया। गोपियां स्वयं कृष्ण का रूप धारण कर लेना चाहती हैं ताकि वो उनसे कभी अलग ना हो। गोपियां क्या चाहती हैं कि हम श्री कृष्ण बन जाएं ताकि वो हमसे कभी भी अलग ना हो, उनका प्रेम जो है वो अटूट हो जाए, शाश्वत हो जाए, लाइफ टाइम के लिए उनका प्रेम वो करना चाहती हैं। अपने अंतिम सवैये में रसखान कृष्ण की मुरली की मधुर ध्वन ध्वनि, मुरली यानी बांसुरी की जो उनकी मधुर धुन है, तो और गोपियों की विवशता, विवशता यानी उनके अंदर जो विवशता आ गई है, बेचैनी सी आ गई है कि किस प्रकार से गोपियां चाहकर भी कृष्ण को प्रेम किए बिना नहीं रह सकती हैं, क्योंकि कृष्ण ने उनका मन मोह लिया है, उसी का सारा वर्णन इन सवैयों में किया गया है। इनके लाइन वाइज जो व्याख्या देखनी है तो आप मेरा इसका दूसरा वीडियो देख सकते हो।